हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबका आपके अपने चैनल MATHS SIR में। तो कैसे हैं आप सब? चलिए आज मैं आपको एक बहुत ही इंपॉर्टेंट और बहुत ही महत्वपूर्ण सवाल बताने वाला हूं जिसमें एक मोस्ट इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट छिपा हुआ है। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं और देखते हैं कि आज का हमारा सवाल क्या है। तो देखिए स्टूडेंट, आज का हमारा सवाल आपके सामने ये लिखा हुआ है। क्या दिया है question? If three root x plus one upon two root x is equal to क्या दिया है three, where x is greater than zero. तो हमें फाइंड करना है एक्स स्क्वायर ब्रैकेट के अंदर eighteen x square minus seven, इसकी वैल्यू कितनी होगी, ये हमारा क्वेश्चन है। ठीक है, तो देखिए कैसे सॉल्व करना है आपको, बहुत ही आसान सा सवाल है ये। Three root x plus one upon two root x, ठीक है, इक्वल टू थ्री। आप देख रहे हो यहाँ रूट एक्स के फॉर्म में दिया है और हमें निकालना क्या है, एक्स स्क्वायर के फॉर्म में निकालना है। ठीक है, तो हमें क्या करना पड़ेगा, रूट हटाना पड़ेगा। तो रूट एक ही तरीके से हट सकता है, आप क्या कर दो, बोथ साइड स्क्वायर कर दो, यही हो सकता है। स्क्वायर करोगे कितना जाएगा, नाइन एक्स प्लस ये कितना जाएगा, वन अपॉन फोर एक्स, ठीक है, प्लस टू इंटू ए मतलब थ्री रूट एक्स और बी मतलब one upon two root x, ठीक है, ये कितना हो गया नाइन, ये हमारा नाइन हो गया। अब रूट एक्स से रूट एक्स कैंसिल हो गया, टू से टू कैंसिल हो गया, ठीक, कितना हो जाएगा ये हो जाएगा nine x plus one upon four x is equal to three को आप यहाँ ले आओगे, नाइन माइनस कितना हो जाएगा थ्री इक्वल टू क्या आ गया सिक्स। अभी हम एक्स में पहुँचे हैं, हमें क्या चाहिए एक्स स्क्वायर, तो अगेन फिर से आप इसका क्या कर दो, होल स्क्वायर कर दो, फिर से होल स्क्वायर कर देते हैं, कितना हो जाएगा eighty one x square plus ये कितना हो जाएगा one upon sixteen x square plus two into a b मतलब नाइन एक्स और into one upon four x equal to क्या जाएगा ये थर्टी सिक्स। ठीक है, दो से ही कैंसिल हो गया, दो दूनी चार, एक्स से एक्स कट गया, इसका मल्टीप्लाइड आप यहाँ कर लो, कितना जाएगा eighty one into sixteen x to the power four plus one upon में क्या आ गया सिक्सटीन एक्स स्क्वायर। ठीक है, ये हो गया थर्टी सिक्स माइनस कितना जाएगा नाइन बाई टू यहाँ आ गया। अब सिंपल है, इसको सिंप्लीफाई करना है हमको। अच्छा, एट्टी वन को क्या लिख सकते हैं नाइन इंटू नाइन, ठीक है, और सिक्सटीन को क्या लिख सकते हैं eight into two x to the power four. ऐसा क्यों लिखा मैंने अभी बता रहा हूँ मैं आपको। इसको आप सॉल्व कर लो, छत्तीस दूनी बहत्तर, बहत्तर में से नौ चला गया, कितना बचा तिरसठ, सिक्सटी थ्री बाई टू, और जो अपॉन में सिक्सटीन एक्स स्क्वायर था वो यहाँ जाएगा, सो सिक्सटीन एक्स स्क्वायर ही हो गया। दो से इसको काट दिए, कितना हो गया अब यहाँ पर अगेन इसको लिख लेंगे फिर से नाइन इंटू नाइन और into eight into two x to the power four, ठीक है। वन को वहाँ ले जाएंगे, इसको यहाँ ले आएंगे, तो सिक्सटी थ्री को हम क्या लिख सकते हैं, नाइन इंटू सेवन और इंटू एट एक्स, ये आ गया माइनस वन। अब कॉमन क्या है देखो, एक नाइन है, एक नाइन ये है, एक आठ है और एक आठ ये है, फिर एक्स स्क्वायर है और यहाँ से भी एक्स स्क्वायर है, कितना जाएगा ये नौ आठ बहत्तर है ना, और एक्स स्क्वायर कॉमन कितना बचा नौ इंटू नाइन इंटू टू कितना हो गया एटीन एक्स स्क्वायर बचेगा, माइनस यहाँ का बचेगा सेवन, एक्स स्क्वायर निकल गया तो ये इतना बचेगा माइनस वन। अब देखो आपको वैल्यू मिल गई है एक्स स्क्वायर, ये हो जाएगा eighteen x square minus seven, ठीक है। इसको सेवेंटी टू को यहाँ लेंगे तो minus one upon seventy two, तो हमारा आंसर फाइनली क्या होगा, इसकी वैल्यू क्या होगी minus one upon seventy two. Clear है स्टूडेंट, ठीक है, आगे समझ में। पर फिर भी अगर आपको कोई डाउट है तो आप कमेंट करके मुझे बता सकते हैं। So thanks for watching, for more update please like share and subscribe.